Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
छोटे छोटे प्रयास, छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्तन लाते हैं, बड़ा परिवर्तन लाते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हमने startup फंडिंग की एक सीरीज शुरू की है उन लोगों के लिए जो अपने business को startup के माध्यम से डेवलप करना चाहते हैं या डेवलप किए हुए business को और अधिक तेजी से ग्रो करना चाहते हैं। तो मेरा रिक्वेस्ट है, यदि आप इस वीडियो को समझना चाहते हैं तो इसकी पहली सीरीज से वीडियो देखना शुरू करें। आज हम बात करेंगे कि startup फंडिंग करते समय हम किस किस तरह से कैपिटल को रेज कर सकते हैं। startup में फंडिंग को रेज करने के दो मेथड होते हैं, एक सीड फंडिंग या सीड investment, एक क्राउड फंडिंग या क्राउड investment. सीड फंडिंग क्या होती है और इसकी जरूरत कब पड़ती है? कोई आइडिया जो ग्रोपिंग स्टेज में होता है या जनरेशन ऑफ आइडिया होता है तो उस समय आपको सीड फंडिंग की आवश्यकता होती है, क्योंकि आपके पास एक business का मात्र एक आइडिया है। अब उस आइडिया को रियल business में कन्वर्ट करने के लिए आपको जो फंडिंग की जरूरत होती है, that is known as the most earliest stage of funding. मतलब जो आइडिया भी आपके माइंड में है उसको फिजिकल business बनाने के लिए हमें जो फंडिंग की जरूरत होती है, इसके लिए आप अलग-अलग रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम जब यूथ किसी भी business का startup करना चाहता है तो सीड फंडिंग के लिए वो अपने पेरेंट्स से fund की रिक्वायरमेंट करता है, या कई बार अपने रिलेटिव, अपने फ्रेंड्स, अपने सर्कल से वो fund इकट्ठा करता है। और fund इकट्ठा करने के बाद सबसे पहला काम होता है उस business, उस प्रोजेक्ट से संबंधित एक प्रपोजल तैयार करना और तैयार किए हुए प्रपोजल के अनुसार अपनी वेबसाइट को डेवलप करना। वेबसाइट डेवलप करने के बाद ऑफिस सेटअप तैयार करना और ऑफिस सेटअप तैयार करने के बाद वहां पर अपना स्टाफ रिक्रूट करना। अपने business आइडिया को रियल business में कन्वर्ट करने के लिए जो कैपिटल चाहिए होती है उसे सीड फंडिंग कहते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि सीड फंडिंग के रिसोर्सेज क्या हैं। Most of the time seed funding के रिसोर्सेज हमारे पेरेंट्स होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं या रिलेटिव होते हैं, और कई बार venture capitalist या angel investor भी आपके business आइडिया पर सीड फंडिंग करके उसको रियल business में कन्वर्ट करने के लिए हेल्प करते हैं। startup में फंडिंग रेज करने का दूसरा method that is crowd capital. अब ये क्राउड कैपिटल क्या है और इसे किस तरह से प्राप्त किया जा सकता है? फ्रेंड्स, कई बार हम अपने business को अर्लियर स्टेज पर तो शुरू कर चुके हैं, लेकिन हमारे पास उस प्रोडक्ट या उस सर्विस से रिलेटेड सेल जनरेट करने के लिए investment नहीं है, तो इसके लिए हम एडवांस बुकिंग सिस्टम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आज बहुत सारी कंपनी कोई प्रोडक्ट सैंपल के रूप में बनाती है और उसकी एडवर्टीजमेंट मार्केट में लॉन्च करती है कि this product is available for booking, और बुकिंग के माध्यम से ही वो कंपनी अपने प्रोडक्ट को सेल करके क्राउड फंडिंग के माध्यम से पैसा जनरेट करते हैं। आइए इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझते हैं। आपने देखा होगा बहुत बड़े-बड़े डेवलपर भी लैंड परचेज कर लेते हैं, मतलब अपनी सीड फंडिंग से एक एसेट क्रिएट कर लेते हैं, लेकिन वहां पर कंस्ट्रक्शन करने के लिए उनके पास पैसा नहीं होता। वो मात्र एक सैंपल फ्लैट बनाकर एडवांस बुकिंग करना शुरू करते हैं और धीरे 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 करते करते पब्लिक फंडिंग के अनुसार, पब्लिक फंडिंग के माध्यम से वो बहुत सारा पैसा इकट्ठा करते हैं, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट करते हैं और हर एक व्यक्ति को उसके द्वारा बुक किए गए फ्लैट को पोजीशन में कन्वर्ट करते हैं। This is the best example of crowd funding. तो अगर आपको अपने business के लिए क्राउड फंडिंग इकट्ठी करनी है तो देखिए किस तरह से आप अपने प्रोडक्ट या अपनी सर्विसेज को प्री लॉन्च कर कर एडवांस बुकिंग के माध्यम से fund जनरेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगली वीडियो में हम बात करेंगे किसी भी आइडिया को एक प्रोजेक्ट के रूप में कैसे कन्वर्ट करते हैं और इन्वेस्टर्स के सामने किस तरह से अपना प्रोजेक्ट पेश करते हैं ताकि वो आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो सके। Startup funding, startup growth, startup expansion से रिलेटेड यदि आप कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना सवाल जरूर लिखें। फ्रेंड्स, मेरा उद्देश्य है भारत के हर घर से एक सफल businessman तैयार कर सकूं ताकि आने वाले समय में भारत आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बन के पूरे विश्व में अपना परचम लहरा सके। इसके लिए मैं एक मिशन चला रहा हूं, मिशन 2021, भारत बनेगा विश्वगुरु। यदि आप इस मिशन में शामिल होना चाहते हैं तो मेरी टीम को कांटेक्ट करें। यदि आपके सर्कल में किसी भी व्यक्ति के पास बेहतरीन business आइडिया है और वो उसको रियल business में कन्वर्ट करना चाहता है तो आप फेसबुक और व्हाट्सएप के माध्यम से इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि वो भी अपने business आइडिया को रियल business में कन्वर्ट कर सके और भारत को आर्थिक शक्ति के रूप में मजबूत बनाने में एक प्रयास कर सके। तो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ में हैं द आर्ट ऑफ प्रॉस्पेरिटी के चेयरमैन शिव कुमार शर्मा जी, जिनका सारा समय पर टीवी शो आता है अमीर होता भारत। शिव सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। शिव सर, हम लोगों की एक प्रथा है, जो भी गेस्ट हमारे mettas club के यूट्यूब चैनल पर आते हैं उनका मोमेंटो से हम लोग स्वागत करते हैं, एक स्मृति चिन्ह आपके लिए।
साथियों, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा अमित जी का कि amit maheshwari जी ने यहाँ पे मुझे बुलाया, मेरे को सम्मान किया। मैं उनको एक अच्छा businessman मानता हूँ, क्योंकि आज उसके साथ साथ वो एक अपने यूट्यूब चैनल के द्वारा जो अपने business के जो डेप्थ के बारे में लोगों को बताते हैं वो बिल्कुल कमाल का होता है। मैं उसको देखता हूँ और मैं मानता हूँ कि उससे मुझे तो बेनिफिट हुआ ही हुआ है, साथ ही साथ जो लोग बाग भी इसको देख रहे हैं business की बाकी बारीकियों के बारे में भी जानेंगे। हम एक टीवी शो बना रहे हैं, अमीर होता भारत। अमीर होता भारत एक ऐसा टीवी शो है जिसमें हम उन लोगों को बुलाते हैं जिन्होंने अपनी मेहनत और लगन से समाज में कुछ अलग मुकाम हासिल किया है।
ऐसे उद्योगपति, व्यवसायी और उद्यमी जिनकी ज़िंदगी ना जाने और भी कितने लोगों को सफल होने के लिए प्रेरित कर सकती है। और अगर आप सफल व्यवसायी हैं, मानते हैं, तो ये शो आप ही के लिए है, अमीर होता भारत, जो हम एवरी संडे मॉर्निंग 10:30 सहारा समय न्यूज़ चैनल पर आता है। Thank you.